शिवा, इवा, शिवा, शिवा, इवा, साता, जया, थोडल वगंद शिवा, नजा, थाया, बाडल यार, यार, इतियास का मर्डर हो गया है, यह कब हुआ, यह कैसे हो गया, किधर? शिवा, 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 शिवा सर आप यह देखेंगे या फिर मैं बॉड़ी को पोस्ट मॉटम के लिए भेज़ दू भेज़ दो ओके सर चलो बॉड़ी को शिफ्ट करते हैं हुआ है आपके सर क्या लागिया एक वाटर है एक पानी की बोटल है एक को प्राइव और एक मस्त बिरियानी ही आप ये भाई इतरा है या सर बिल कितना हुआ पांसो साट रुपे सर ठीक है बिल में अभी पहले ही पे कर दूंगा ये सर इने के बाद मुझे ध्यान नहीं रहता है समझ गया सर एक आप बॉइल ना रहे है सर तिब बीचे ही है क्या सर वो मैंने 600 रुपे बेज़े हैं 40 रुपे तेरे हुए ओके सर थेंक्यू हुम थेंक्यू सर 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 इन्फोर्मिशन पक्की है हैकर यहीं पे है सर आप यहां कैसे मैंने सुना यहां की शराब बहुत मस्त है बस वो ही चकने है हो सर आप यहां बैठ जाए सर आप दोस्ट को जाए अबे तेरी प्रॉब्लम क्या है बे तू दिन बर दिन सरदर्द बनते जा रहा है अबे प्रॉब्लम क्या है चल भाई आज बहुत हुआ अभी घर चलते हैं कितना हुआ चोटे दो हजार रुपे सा क्या भी देता हूँ बस कैश निकल जाए नहीं इस बर मैं दूंगा रुक तू रुक तू रुक प्रोब्लम क्या है तेरी अरबर तू क्यों देता है खुद को बहुत बड़ा अदमी सम कितना कलेक्शन हुआ आज उजय तुमने केस कैसे सॉल्व किया सॉ अ मने साँट जोन के बार के सारे ओनर्स पे मोबाईल नंबर को ट्रेक किया उसके लिएुए जाल विचाए हिह हीink कर देता था उसके जरिये वह बार के ओनर्स के मोबाईल को कंट्रोल करता था है सी ओनर के फोन में जो भी नोटिफिकेशन आती थी हैकर वो रीड कर सकता था ओनर का मोबाइल हैकर के कंट्रोल में रहता था अगले एक घंटे था सर कोई भी पेमेंट डिरेक्टली हैकर के अकाउंट में क्रेडिट हो जाती थी क्वाइट इंट्रेस्टिंग हमने बड़े ही आसानी सो से पकड़ दिया सार हैगर की लोकेशन और टावर की लोकेशन सीम दिख रही थी इसलिए उसे ट्रेक करना बहुत आसान था सर वेरी पॉजिटिव विजय है वेरी गुड सर अपाटमेंट से सारे एविडेंस अभी तक कलेक्ट नहीं किया सर तो फिर चलो काशी सर बहुत बुला रहे हैं आखिर तुम लोग क्या कर रहे हो ? क्या हुगा सर ये केश भी हैंडल नहीं कर सकते तुम लोग सर अब किस की बात कर रहे हैं ? वो अपाटमेंट वह लेकेस की बात कर रहेosten तुम्हारे बीवी का भाई या तुम्हारे अंकल का बेटा या फिर नेता, सेलबिटीज या हाईर अथॉरिटीज से प्रशर होता तो तुम अपना काम सही करते ना तुमने इस केस को अच्छे से इन्वेस्टिगेट नहीं किया है अभी चल रही है सर, मुझे नहीं लगता, मुझे प्रेशर बढ़ता जा रहा है, उन्होंने तुम्हें सस्पेंड करने का ओर्डर दे दिया है, तुम जा सकते हो, सर, मैं ये केस किसी और को दे रहा हूँ, ओके सर, अरे काशे, सर, तुम यही रुको, ओके सर, सर, केस के बारे में सारी डीटेल्स, एंड सस्पेक्स के बारे में सारी इंफोर्मिशन इस फाइल में है, सर, इतिहास, इतिहास की इस्ट्री यहां खतम, कुछ नहीं सर, कुछ नहीं, यहां रिपोर्ट के अनुसार मडर मंडे को तीन से साड़े तीन के पीछ में हुआ, इसकी बॉड़ी पर जहाँ-जहाँ निशान है, वो देखकर लग रहा है कि, पांच बार चाकु से वार किया, और तीन नॉर्मल वार, दो गातक वार, सर, उसके पैंट भी गिली थी, सर, लगता है हमलावर लेफ्ट हेंड़ेट था, खूनी का चाकु, चाकु, सस्पेक्ट ने उसके गला खोटा, रसी या कोई और पतली चीज जो उसने गला दबाने के लिए, उसने गला भी दबाया और चाकु भी इस्तमाल किया, मामली खुन नहीं है, सर, डबल एटेंप्ट है, मडर वैपन भी क्राइम सीन से गायब है, येस सर, विक्टिम का फोन उसके पास मिला, डेड बॉडी के पास, क्या इस डेटा को अच्छे से चेक किया, सर, वो लैब में जाके चेक करता हूँ, प्लीज चेक, हाँ, ठीक है, सर, तुम्हें कोई और फोरेंसिक सबूत मिला, ये जो इतियास का कॉल हिस्ट्री है, इसके अंदर मुझे सारे नंबर्स मिले, सर, सर, उनमें से प्राइमरी सेस्पेक्ट्स को हमने मार्ग भी कर लिया, सर, पर सर, मर्डर के आधा घंटा पहले, एक पब्लिक बूट से फोन आया था, सर, क्या? आज के जमाने में भी वो पब्लिक फोन यूज़ करता है, वो फोन एक शॉप का है, पर वो शॉप दो, तीन हफ़ते से बंदे, सर, विक्टम के बारे में तुमारे पास कोई और इंफोर्मेशन है क्या? सर, जिसा मैंने बताया, वो बैंक में काम करता था, बैंक? सर, मैं उसके एक कली को भी लेके आया हूँ, अंदर लेके आँँ, सर, लेका रहाओ, ओके सर, और हाँ एक चाए बोलना, हाँ, ओके सर, सर, इतिहास को तुम कैसे जानते थे? सर, मैं इतिहास को बहुत अच्छे से जानता था, तुम रहते काओ? सर, यहीं पास में, सुर्भी नगर में जो बार है, उसी के पास, कहां काम करते हो? सर, मैं बैंक में, आपको कोई लोन चाहिए होगा, तो बताइएगा, मैं जुगार कर दूँगा, मेरी पहचान है, कौन से बैंक में? सुरक्षा बैंक सर, और तुम्हारा ओफिस किस जगह है? सर, वो ओफिस नहीं है, वो बैंक है, सर, यहीं पे, रेसिदेंसी रोड पे, बेवाच बार पता है न, उसी के बगल में, मुझे सिर्फ इतना पूछना है, कि तुम्हें इत्यास को कैसे जानते हो? सर, मैं इत्यास को बहुत अच्छे से जानता था, पर समझ नहीं आ रहा है कि ऐसा उसके साथ क्यों हुआ, पता नहीं किस ने किया, बहुत अच्छा आद्बी था, वो मुझे हमेशा पैसे उधार देता था, ए, वो सारा सब कुछ हम देख लेंगे, तिरको जो पूछा वो बता, सर, उसे पैसों से बड़ा प्यार था, पर पैसे से भी ज़्यादा लड़कियों से था, क्या मतलब? सर, हमारे बैंक में, हम जैसे एक काउंटर से दूसरे काउंटर फाइल मूव करते हैं, उसी तरह वो हर महिन लड़की बदल लेता था, वो भी एक अलग हिट अलेंट था, सर, नमबर प्लीज, या, 97, 97, 36, 28, 34, सर, आपका ऐसा घूरना सही नहीं है, पर तुम तो बहुत मस्तो, सर, आपका कार्ड, थेंक यू, हम्, एक बाद बता, सभी लड़के को कैसे पटा लेता है, कैसे भाई? मुनी स्वामी, लड़कियों के दिमाग में प्यार फूल की तरह होता है, जो कि पौदों में खेलता है, कुछ तो एक दिन में खेल जाता है, कुछ को बस हफते लग जाते हैं, बट कुछ स्ट्रॉंग फूल को एक साल भी लग जाता है, ठीक ऐसे ही लड़कियों के दिमाग में प्यार भी खिलता है, पर अभी ऐसा लग रहा है कि, किसी पौदे में कोई फूल है जो खिलना चाहता है, समझ गया, जब मैं क्लाइट के फाइल लेने गया था उसके पास, वो किसी लड़की के साथ था, सब कुछ सही से, संभाल के जाना, ठीक है भाई, बस तभी लास्ट बार मिलेते सर, आखरी बार इतियास से कब मिले, सर, वो, हलो, यार, पितियास का मर्डर हो गया है, किधर, हे, एक पैगला, तुने इसक्रिट बहुत अच्छी लिखिये, मैंने तुझसे काहे, जो हुआ वो बता, ये एडिटिंग बर्जन मत सुना मुझे, काशी, सर, इसकी इंक्वरी करो, ए, ढंक से बता क्या हुआ था, आदिटिया कोलापूर, वो कस्टमर से डाउन पेबेंट का जुगाड उसी से करवाता था, हे, वो दस नमर बिल्डिंग का भीमेंट आया गया, मैं तो सामने आने से भी डरता था, वो पता नहीं उनसे कैसे डील कर लेता था सर, बहुत बहादूर था, उनके बीच कुछ था क्या, ठीक है, तुम जा सकते हो, हाँ सर, इतियास का कॉल डीटेल्स चेक करने में, एक लड़की का नमबर मिला है, उनके बीच बहुत बहुत बार बात वही है, मैंने लड़की को भी कॉल किया, आपको तो उसे यहाँ बुला ले, लगता है बपपा की पुझा तुम एक महीने से कर रही हो, ऐसा तो नहीं है, पर क्यों? क्योंकि मुझे तो उनी की फोटो दिखाई देती है, तुमारी प्रोफाइल पिक में, ठीक है, मैं बात में चेंज कर दूँगी, तुम अपनी क्यूट सी पिक्चर लगा लो ना, पहाड में जाओ, तुम ने उसे लास्ट बर कब देखा था, तुमारी इसाथ कॉन लड़की है, हे, मैंने बस लिफ्ट दिये यार, जूटे, दुबाय आरा मुझे कभी कॉल मत करना, हाँ, या, ओके, ओके, फाइन, कल, कल बात करते हैं, सर, वही लास्ट टाइम था, उसके बाद मैं उसे कभी नहीं मिली, काशे, वो जो लड़की लॉज में थी, काव्या, ने, ने, लाव्या, लाव्या, हाँ, उसका क्या हुआ, सर, एक्चुली, जबसे महेशर ने इन्वेस्टिकेशन स्टार्ट की थी, तबसे वो लड़की गायब है, महेशर ने इसको नजर अंदाज कर दिया, फिर क्या हुआ मुझे नहीं मालूम, सर कही है, तुमारा मेनेजर किदर है, सर वो तो छुट्टी पे है, चुट्टी पे है, यह सर, सर, वो अभी चुट्टी पे है, काशी चलो चलते हैं, जाएं क्राइम सीनों आप वहाँ कुछ में लेगा, ओके सर, देख लो ना काशी क्या हुआ है, कुछ नहीं मेरी बीवी है सर, प्रवचन में लेके जाना चाहती है सर, पत्नी कभी पत्नी के नहीं सुनती हैं, उसके बाद भी हमारे लोगे परवचन सुनने के लिए जाते हैं, पतानी उनकी क्या सुनेंगे, और सुनेंगे भी तो क्या समझेंगे, सर इदर थर्ड फ्लोर पे है सर यह जो इतिहास के पडोसी है ना उन्होंने भी फ्लैट इतिहास के थ्रूई लिया था अगर उन तक पहुच जा है तो शायद जनकरी मिलेगी सर आये सर काशी तुम बाहरे रुको ओके सर कर दो लुच इंस मुर्ण तर hahaha है ये ये से जे शामeden यह तुमारह ही घर है। नहीं, सर. लोन पे है। बढ़ो हम ने लोन पे लिए, सरू बैंकलोर में लगबग सभी घर लोन पे जिया, सरू तू मित्यास को कैसे जानते हो… सरू उसी ने हमको तो ये फिलैट दिलाया था। लोन के सारे डोकिमेंट्स उसी के पास हैं। तुम कहां काम करते हो। सर में टूइन टावर के पास आइटी कमपणी में काम करता हूँ। सर ये मेरी वाइफ एपिक्षा है। सॉफ्टियर जॉब हाँ। हाँ सर, पहले काम करती थी वो, अब वो हाउस वाइफ है। वो पास में ही अनाथाश्रम गई है। मतलब तुमें टेहास को पहले से जानते थे। नई सर, हम तो फ्लैट लेने समय ब्रोकर के थ्रो मी ले थे। मैं यहाँ सब इंतजाम करने के बाद तुम्हें कॉल करता हूँ। ठीक है। यह मेरे बहुत इतियास है। मैं आदर्श। मैं इतियास। मुनु स्वामी, तुमने सब दिखा दिया। सर, आप बिल्कुल टेंचर मतलो। मुनु स्वामी ने मुझे बता दिया है। मैं बहुत कम रेट में आपको लो रेनेंच करवा दूँगा। बालकनी दिखा ही तुमने। सर, आईए। भार का व्यू एक्चुली बहुत ही। डैविड ओफ कुल वाटर। हाँ, एक दोस युएस से आ रहा है, आपकी लिए भी मंगवा दूँगा। क्या तुम घर पर ही थे जब ये मडर हुआ। नई सर, मैं ओफिस गया था। मेरी बाइब शॉपिंग गय थी। मडर के दो-तीन दिन पहले तुमने किसी ऐसे को देखा हो जिस पे तुम्हें डाउट हूँ अपाटमेंट के अंदर। नई सर, मैंने ऐसा नोटिस नहीं किया सर। क्या इतियास ने तुमसे कभी कोई डिमांड की। नई सर, ऐसा कुछ नहीं। अगर कोई भी जानकारी मिले तो हमें ज़रूर बताना, याद से। शियोर सर, पक्का। सर, यह यहां का सेक्यूरिटी हैस। नमस्ते सर। तुम कहा पर थे। सर वो.. अपाटमेंट में जब मडर हुआ। सर, मैंने आपको सब बता दिया। ए, उस दिन दूसरे सर से बात की थी, इनको सब सच बता। सर, मैं यहां 24 घंटे जूटी करता हूँ। मैं कहीं नहीं जाता यहां से। तुम उस वक्त कहा पर थे। मुझे एक लथ है। मैं बिल्डिंग के पीछे यही साइड में सिगरेट पिने गया था। बस यही एक लथ है सर, छोड़ दूगा सर। तुमने यहां किसी नए इनसान को देखा जो यहां ना रहता ह। सर, यहां सर, दो-चार फ्रेटी भरे हैं। बाकि सब खाली हैं सर। मैंने यहां किसी नए को आते नहीं देखा। इस अपार्टमेंट का ओनर कौन है। सर, नसिम्मा जी हैं। कभी कबार आरती डाते हैं। सर, उनका नंबर दूँ क्या आपको। हाँ, दे दे। बता नंबर दता। सर, वो खुद ही आ गया है। सर, नमस्ते सर। यह सब क्या है, तुम्हारा सेक्यार्टी हमें कुछ बता क्यों नहीं रहा है। सर, स्टेशन लेके जाके मारेंगे न, तो सब कुछ उगल देगा सर। सर, जबसे मडर हुआ है, तबसे कोई फ्लाट ही नहीं खरीद रहा सर। तुम्हारे यहाँ पर CCTV कैमरा भी नहीं है। सर, ज्यादातर फ्लैट्स खाली है या, इसलिए… कितने गैर जिम्मेदार लोग हो तुम। तुम्हें स्टेशन आना होगा जब भी हम बुलाएं। ओके सर, सर, एक मिनट ज़रा… काशीन, गाड़ी निकालो। ए, चल। ए, अगली चल तो चल। यह क्या है सर। लोज गए तो वहां मैनेजर नहीं मिला। और यहां गुनेगार नहीं मिला। करेक्ट खून होने से पहलो उसे एक लैंड लाइन से कॉल आया था। क्या हुआ उसका। सर वह दुकान दो ती नफते से बंदे सर। चल। हम चल के चेक करते हैं। ओके सर। सुनो। बुली। क्राइम ब्रांच से हैं हम लोग। हाँ बुली ने सर। यह सीसी टीवी की फूटेज देखनी हैं हमको। हाँ सर अब यह लाता हूँ। अशुली। अशुली। अशुलर। मैंने अगर मारा तो इतनी बुरी तरह लगेगा की तु यह शेहर ही छोड़कर भाग जाएगा। बोस, क्या गलती की मैंने, मैंने तो आपका काम किया है अपने काम के लिए, अपने काम के लिए, मुझे इस्तमाल मत कर ये कल भी आये थे, मैंने कल मना कर दिया, तो भी आज वापस आ गए ठीक है, बुलाओ नहीं मुझे मडर के बारे में बात करनी है कैसा मडर? ए, तुछुप इतेहास के मडर के बारे में कैसा जानते तो तुम लोगों से? ऐसी क्या डिल थी तुम लोगों के बीच में? डिल नहीं, बिजनेस उसी की बात कर रहा हूँ इतियास मेरे लिए क्लाइंट लाता था और मैं लोन का जुगार करता था अच्छे इंट्रेस्ट के साथ अगर वो बाहर निकल जाता तो? जब बिजनेस होता है ना तो प्रॉफिट भी होता है दे देता था कुछ कमिशनों से कितना? 16% इंट्रेस्ट के लिए 4% कमिशन देता था ये तो मस्ट कमिशन था पर इतियास को इससे प्रॉब्लम क्या थी? ये मैं पहली बार सुन रहा हूँ वो भी आपके मूँ से जब मडर हुआ तुम कहा था? मैं ज़रा पर्सनल काम से बाहर गया था क्या तुमने तियास को गॉल किया था उस दिन? नहीं किया था सर वही मार्क लगा है सर उस दिन तुमने तियास को दुपैर में दो बजे कॉल किया था ये हमारे रिकॉर्ड बे है हाँ याद आया वो बोल रहा था कि हमें इंट्रेस्ट अमाउंट मिलने वाला है मैंने शायद उसी के लिए कॉल किया था इतियास से लास्ट बार मुलाकात कभ हुई थे तुम्हारी भाई आप इस अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्लिंग में क्या करते हो अरे ये इलिगल प्रॉपटी है कोई कुछ करना नहीं इसलिए मैं यहां हूँ यह मुन्यस्वामी यहां क्या कर रहा है वह भाई इसने नया बिजनस स्टाइट किया है कैसा चल रहा है बिजनस ठीक ठाक ही चल रहा है पार यह पचास अजा लोन उधार मांग रहा था तो मैं इससे यहां ले आया येस भाई तुम लोग हर बार यहीं करते हो भाई इस बार कुछ अर्जेंट है इतियास जब तुम डिल क्लोज कर रहे हो कोई तो उसमें से थोड़ा इसको क्यों नहीं दे देते हो ठीक है भाई आपका धन्यवाद भाई को थोड़ा खराब है अब है सुठ्था पिना काम कर तभी उसे आखरी बार देखा था मैंने तुम किसी को मार के उसे कवर करने में एक्सपर्ट होंगे लेकिन याद रहे हैं खूनी गोठा के जील में पटक कर वहां की रोटी खिलवानम मेरा ट्रेड मार्क है बॉस आपका तो कितना बड़ा रुद्बा है आप इस विज़े का कुछ करते क्यों नहीं वैसे गाड़ी का मिटर भी तो 18200 बोल के 220 किलो मिटर स्पीड दिखाता है ना पर इसका मतलब यह नहीं कि हम उस स्पीड में चलते है हमारी बॉड़ी भी उस स्पीड को नहीं जहल पाती है करने दो उसे उसे उसका काम सक्सेस बुक पढ़कर सक्सेस नहीं आ जाती है वैसे ही जो कोई केस लेता है उसकी मैं लेता हूँ एक क्या है क्या शी बियर के साथ पानी सर यह डी हैड्रेट करेगी और यह हाइड्रेट करेगी सर सर चेर्स कि अज़र बोल रहे है मुझे लगता है कि इतियास को उसे नहीं मारा है सर किसने वह सर मुंझे लगता है उसे नहीं मांडर किया सर ऐसा क्यों? सर आपने तो देखा था न, वो कैसे बात कर रहा था? जब कोई डरा होते हैं तो ऐसे ही बात करता है उसे लड़कियां और भी ज़्यादा पसंद थी वो हर तीन मेहने में लड़किया बदलता था काशी सुन, इतिहास की पिछले दो-तीन साल की कॉल डिटेल्स निकाल गेला ओके सर, लेके आता हूं सर बस करना आप रहने दे? सर, मैं समझा नहीं सर अब तुछ से मैं ट्रिंक की बात कर रहा हूं ओ, ये, ये कुछ नहीं है सर, अभी अपनी बीबी को एक कॉल करूंगा न, सारा नशा उतार देगी, अब ये करता हूं सबसे पहले पता करो लावय को क्या हूँआ ओक्या सर, डूनता हूं सर अब चलता है सर मैं फिर से हूंगा? हाँ, ओके सर हाँ, लावय का घर यही है क्या? हाँ, सर, यही है क्या लावय घर में है? नहीं सर, वो तो बैंगलोर कही हूई है तुम कौन हो? मैं तो बीना हूँ, लावय की कजन हूँ वो बैंगलोर में किस के साथ है? उसने जब कॉल किया थो, तो कहा था, इतिहस के साथ है अब मैं तुमका कैसे बताऊं, इतिहास का मर्डर हो गया है ये क्या बोल रहे हैं सर मुझे सच-सच बताऊ इतिहास से वो मिलने जा रही है, क्या उसने तुम्हें बताया था ये सर, मेरे सामने एक और पर बात हुई थी हेलो हेलो लव्या कैसे हो तुम मैं अच्छा हूँ, तुम कैसी हो मैं भी ठीक हूँ मैं ना तुम्हें बहुत चल्दी बैंगलॉर बुलाऊंगा हाँ सारे इंतिजाम करने के बाद तुम्हें जल्द बुलाता हूँ ठीक है बाई लव्या बाई वो मिलेगा मेरे से ये तो बहुत अच्छी बात है सर उसने मुझे कहा था कि हमारे गाओं में एक आदमी है जो उसे बहुत तंग कर रहा था इतिहास और उस आदमी के लड़ाई भी हुई थी लाव्या के लिए तु लड़की के साथ नेन में टका कर रहा है ये ये इतिहास जाने दो से तुम इधर आओ मैं तुझे पक्का मार दूँगा प्लीज वो आदमी भी उसी नोच में काम करता था जिदा लाव्या रुकी थी और वहाँ फिर उनके लड़ाई हुई थी सर उस आदमी का नाम क्या था प्रदीप नाम था ठीक है बेटा अगर लाव्या टच में आती है या कॉल करें तो हमें जरूर बताना मेरा नंबर ले लो ओके सर दीजे सर 98867 नमस्कार भाई हाँ बैटो गाड़ी में बुलिया न भाई जो काम दिया था उसका क्या हुआ कुछ मिला तुझे भाई हम लोग कुशिश कर रहे हैं उस फोन को अनलोग करने में कितने देर लगेंगी और भाई आपको पता है विदाउट फिंगर प्रिंट के कितना मुश्किल होता है खोलना ठीक है ठीक है फोन अनलोग होते ही मुझे खबर करना ठीक है भाई जरूर चलब जा जी भाई नवस्ते सर यहां पर कोई प्रदीप नाम का लड़का काम करता था काँ है वो? सर उसको तो काम से निकाल दिया क्यों? वो कस्टमर को बहुत तंग कर रहा था कौन से कस्टमर्स? हमारे रेगुलर कस्टमर्स को तो कौन है वो? उनका नाम इतिहास है इतिहास? ये सर, इतिहास हमारे लॉज में रेगुलर्ली आता था फिर क्या हुआ मुझे बताओ रदीप को छोड़ो रदीप इतिहास को छोड़ो इतिहास स्लाइड आउटो प्लीज रुक चाहँ दोलो चलो इधर छोड़ो नहीं तुझे चलो बस यही रिजन था सर उसे नौकरी से निकालने का मुझे सुदीप का नंबर दो जरा सुदीप ये सुदीप कौन है सर? वही जो लड़ रहा था उसका नंबर दो सुदीप नहीं सर, प्रदीप है अरे हाँ वही नंबर दे देता हूं सर, लिखिए बोलो डबल नाइन सर, ये वो कॉल लिस्ट है जो आपने मांगा था मां की हुए नमर्स को कॉल करो ओके सर कोई भी फोन नहीं रिसीव कर रहा सर एक काम करो उस नंबर का एड्रेस निकालो और फिर डारेक्ट जाके इंक्वारी करो हाँ ठीक है सर मैं करता हूं सर ए diferen मैंने किसी को नहीं माता है अभी तिर लेके जाके थोहींगे ना तो सब उगल देगा जलो नहीं मुझे कुछ नहीं बता पिदीयास को तुने क्यों माता लड़की का है सर मैं उसे क्यों मारूंगा तुने लोज में उसको जान से मारने के लिए कहा था चल चुपचा पूट बहुत हो गया तेरा भी चल चल नहीं सर मैंने कुछ नहीं किया चल बता तुने आखेर इतिहास को क्यों मारा सर मैंने इतिहास को नहीं मारा है सर उन्हें उसे क्यों मारा बोलता है सार मैंने उसे नहीं मारा सार बोलता है के नहीं सार मैंने इतिहास को ना लास्ट टेम तब देखा था जब वो हाँ कौन बोल रहा है किसका नमबर सरी है ठीक है सर आप अपर्णमेंट के पास आईए मैं आता हूँ मैं दुकान के पंस बैठा था और वो भी वहीं था सर मैं उसे हराल में मारना चाहता था इसलिए मैंने उसका पीछा किया वो अपर्णमेंट के अंदर चला गया सर बाद में मैंने उसका वहाँ पे बहुत देर तरह इंग दिजार किया मगर वो आया ही नहीं बाद में मैं वापिस चला गया सर यही वा ताउस दिन सर, मैंने उसे नहीं मारा, लीज भरोसा कीजिए सर जब तक केस सॉल्व नहीं हो जाता, इसे यहीं पर रखो ओके सर विजय, केस पे कोई अपडेट्स? यह सर यह शायद उपन एंट सट केस है सर, वैसे देखने में तो ओपन एंट सट केसी लगता है पर जब हमने एक के बाद एक छानबीन करने में लगे तो हमें पता चला कि यह मकसद कुछ और है सर, मुझे लगता है कि कोई जाती दुश्मनी का मामला है सर, जैसी पता चलता है, मैं आपको उप्डेट करता हूँ ओके मैडम बोलिये सर यह 8722307437 नमबर आपका है क्या हाँ, जी सर मैं आपको कबसे कॉल कर रहा हूँ, मैडम आप उठा क्यों नहीं रही हो सर, मोबाइल बच्चे के पास था देखा ने खीक है, यह इतिहास को आप जानते हो क्या कौन सर अरे मैडम, इतिहास जो बैंक में काम करता है, उसने इस नमबर पर बहुत कॉल किये हैं, और आप कहते हो कि आप उसे जानते नहीं हो सर यह नमबर मेरा नया है अभी उसकिया, अभी लिया है, हाँ, सॉरी मेडम, कोई बात नहीं सर, नमशकर सर, उस और ने तो अभी अभी वो नमबर यूज करना स्टार्ट किया है सर, एक काम करो, मैं तुम उस नमबर की डिटेल्स मेसेज करता हूँ, ओ, ओके सर, ठीक है सर, सरदर्थ हो गया है सला, पता नहीं कितनी लड़कियों से मिलना पड़ेगा और, हाँ, मेडम, अश्वनी आप ही हो क्या, नहीं सर, मैं सूमा हूँ, सूमा हो क्या, ये एड्रेस देखिए, देखिए, सर, एड्रेस तो एक्दम सही है, पर यहाँ कोई अश्वनी नहीं रहती है, आपको सिम कार्ट इ अश्वनी ओनर उपर ही रहते हैं, आप उनसे ही पूछ लीजे, ठीक है मेडम, अश्वनी नाम का कोई नहीं रहता, नीचे जो लड़की रहती है, रेंट पर क्या पता वो भी वेसी हो, ऐसा कोई नहीं है सर, ऐसा क्या, हाँ, आजी सुनते हो, गैस पर दूद रखा है, अगर आज वो फिर गिर गया ना, तो मैं आज आज आपको गिरा दूँगी, हाँ, खुद देख लो अपनी तीसरी आख से, हाँ, सर यहाँ पहले लड़की थी, तुमारे पास उसका कोई फोटो है क्या, हमारे पास क्यों होगी, सर आपने फोटो एड्रेस प्रूफ के लिए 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 थी, जब रेंट पे दिया था तब, मैं पूरा घर देखे बताता हूं, सर आपको, हाँ, ठीक है, आप मेरा नंबर लीजिए, हाँ, लिखिए, ठीक है, सर, थेंकियो, सर, नवस्ते, सर, मैंने आदर्श के ओफिस से सिसी टीवी फूटेज चेक की, वो उस राइम अपने ओफिस में नहीं था, सर, क्लाइंट की लोकेशन पे था, मैं वही पर जा रहा हूं, सब चेक करके, मैं आपको बताता हूं, सर, ओके, सर, हाँ, मैं अभी आ रहा हूं, दस पिनेट में तयार रखना, तयार रखना, ओके, ओके, ढून रहा हूं, मैं, हाँ, मिल गया, बस आ रहा हूं, ये रही वो लड़की, हाँ, ओ, तो ये है, हलो, सर, मुझे एक आईडी प्रूफ मिला है, मैं आपको वाटसप करता हूं, हाँ, बेज दीजे, बेज दीजे, ओके, पूरी दुनिया वाटसप के दिवानी है, ये क्या है, ये सूरज की रोशनी से बचने के लिए, इस कपड़े का इस्तमाल कर रहे है, वो सिर्फ इसलिए ही उस कर रहे है, ताकि गर्मी से ग्लास न तूट जाए, सर, सर, अश्विनी के पुराने उनर ने फोटो भेजी है, देखिये, सर, इस लड़की को तो मैंने कहीं पर देखा है, सर, ये लड़की, तो शायद आदर्श की वाइफ है, हाँ, करेक्ट, सर, हमने इसे उस फोटो में भी देखा था, लेकर आओ इसे, नाम क्या तुम्हारा, अपेक्षा सर, क्या तुम्हारा कोई और नाम भी है, नहीं सर, सिर्फ अपेक्षा, बस इतना ही, हम, अ, सर, ये तो सिर्फ डॉक्यमेंट्स के लिए है, बाकी घर में भी सब अपेक्षा ही बुलाते हैं, वैसे तो में तेहास को जानती हो ना, हाँ, सर, जानती हूँ, उसी ने हमको लोन दिलवाया था, बस इतना ही, या कुछ और भी है, जैसे की, एक आशी, ये सर, इसके पुराने लेंडलोड को कॉल करो, अब वो ही है, जो इन सब की डिटेल्स दे सकता है, ओके सर, सर वो, अज़ वो, अर पर क्या हुआ? हाँ, यहाँ देखो हम दोनों की जोड़ी सूपर हिट है अगर तुम ऐसे ही सुट्टा पीते रहे तो कल उसके पैक में तुम्हारी फोटो लगेगी एक बात बताओ वो कौन बंदा था जिसको तुम पाइक पर गले लग रहे थी? कब और कहां पर? बस हो गया पेक्षा, चुपचाप बताओ कौन है वो लड़का? वो, एक्चिली वो मेरा कजन था अच्छा वो तुम्हारा कजन था बुल्चिट इतिहास अच्छा आदर्श को पता है इत सब के बारे में? नहीं सर तुम बापेस इतिहास के कॉंटेक्ट में कब आए? जब हम लोग फ्लैट्स देख रहे थे तो ब्रोकर के थरो उसका कॉंटेक्ट मिला था वो घर भी आया था एक दो बार ओके बाई यह मेरी वाइप है अपेक्षा हाई इतिहास अपेक्षा बस यही हुआ था सर मतलब तुमने आदर्श से इन सब के बारे में बात नहीं की नहीं सर सोरी सर आपका दिया फोन अनलॉक नहीं कर पाया क्या मैं इसको अपने साथ वापिस ले जा सकता हूं शूर सर पर आपको इसको चार्ज करके रखना पड़ेगा अगर यह एक बार स्वीच आफ हो गया तो पासवर्ट से खुलेगा फिर सर सर इस फोन को हम अब अनलॉक कैसे करेंगे पता नहीं लोग आइफोन कैसे यूज करते हैं हुआ हुआ है तुम इतिहास को कैसे जानती हो सर इतिहास कॉलेज में मेरा सीनियर था हुआ हम लोग अकसर गाउ में मिलते थे फिर इतिहास बैंगलॉर शिफ्ट हो गया था जब वो वीकेंड्स में गाउ आता था तो हम मिलते थे पर पिछले हपते इतिहास ने मुझे बैंगलॉर आने के लिए बोला उसके बाद मैं बैंगलॉर आके उसका इंतिजार कर रहे थी है अब मैंने बस लिफ्ट दिये यार हाँ या या ओके ओके पाइन कल बात करते हैं ओके बाई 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 ओके हाँ हाई जिसे हर मस्त विलते हैं वन टू हाँ थी अ अंदेरे से डर तो नहीं लगता ना अहाँ आओ आओ अरे आओ ना कितने टाइम बाद देखा है तुम्हें अहाँ शिट अरे शिट यार हालो हालो बॉस मैंने बोला था ना कल कॉल करूंगा तुझे कुछ अर्जेन बात करनी है आठी के बोल पहले आप बताओ आपकी धरो कम से कम बतातों काम क्या है मेरे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है मैं कल कॉल करता हूं तुझे थाउजन माईल की शिरुवात एक सिंगल स्टेप से होती है हां मुझे इस नेचर की तारीफ करनी होगी तो उसकी शिरुवात तो तुम्हारे इन प्यारे होटों से करनी होगी पहले जा कर तुम फ्रेश हो जाओ और उसके बाएब अरे जाओ तुम जाओ कि अप कि अ कि अ इसा ही एक हपता चलता रहा सर जब तुम इतिहास के साथ थी कोई और भी आया था क्या फ्लेट में कोई वहाँ पे फाइल लेने आया था सर हलो हलो क्या आप पैसे देने जा रहे हैं हाँ हाँ मैं निकल रहा हूँ मैं कहा के मिलो आपसे मेरे रूम के पास आओ साथ में जाएंगे दोनों हाँ ठीक है बस ओके हाँ हाँ चीक है मैं जा रहा हूँ भी वापस कब तक आओगे बहुत जल्दी ओके ध्यान रखना बाइ बस वो लास था जब मैंने उसे देखा तो तो तुम फिर लॉट से कैसे निकली सर इतिहास के जाने के बहुत दिर बाद मैंने उसे बहुत कॉल किया मगर लगा नहीं उसे मैंने बहुत प्राई गिया उसे और फिर वहां रूम पे दो लोग आए वो कुछ ढूंड रहे थे जब तक मुझे समझ आता क्या हो रहा है उन्होंने मेरे आखों बंद कर दी मुझे कहीं ले गए पता नहीं कहां पर वो कोई अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग थी जहां उन्होंने मुझे रखा था आज में वहां से भाग आए और इतिहास को कॉल कर रहे थी अब बताएज सर ितिहास को क्या हुआ यह इतियास का फोन है आपके पास उसका मुबाइल क्यों है क्या तुम इसे अनलॉक कर सकती हो सर यह लड़की कैसे खुल सकती है यह फोन मैं बताऊंगा तुम्हें इतियास को क्या हो है कि इतियास का मडर हो गया क्या है नहीं नहीं आप मुझे जूट बोल रहे हो नहीं ऐसा नहीं हो सकता मुझे पता है वो इतियास ठीक है कि अधियास यह फोन किया से अनलोक हो गया सर किया दुम्हें पता है तुम्हारी वाइफ को तुम्हारा पासवर्ट पता है अब हो कि हाँ कि यह क्या है सर मुझे यकीन नहीं हो रहा है लेकर आओ इसे कि सैर आपने मुझे बापस क्यूं बोलाया मेरा इस मडर से कुछ लेना देना नहीं है आप सिर्फ मेरा टाइम बेश्ट कर रहे हैं चीचे ऐसा कुछ नहीं मैं तो बस तुम्हें देखना आपने देख लिया ना तो क्या अब मैं जाओं अब जाने से पहले इस वीडियो को तो देखते जाओं तो अब तुम बताओंगे यह सब कैसे हुआ इतिहास ने मुझे दस लाग के लोन एरेंज करवाया था आदित तुकॉलापूर से जो के बहुत ज्यादा इंट्रेस्ट पर था कि शुरुवात में तो मैं पेमेंट टाम पर दे रहा था रही वहाग गया वह देखिए पिछलेगा इंटरेस्ट किदर है? सर, मैं दो महीने का इंटरेस्ट पे कर रहा हूँ अगर तु इंटरेस्ट टाइम पे नहीं देगा तो आगली बार से मेरे लड़के तेरे खर आ के वसुल करेंगे नई सर, मैं टाइम पे दिया करणा चल जब ठीक है सर पर मैं फिर कुछ महीने बाद उसे नहीं दे पाया तो आदित तुकलापूर के लड़के मुझे उठा कर ले आए भाई भाई प्लीज मत मारो मैं पेमेंट कर दूगा जल्दी आगे महीने पक्का प्लीज मत मारो मत मारो प्लीज हे आदर्श क्या हुआ वोट हैपेंड और फिर कुछ दिनों बाद हाई अपेक्षा हाई भाई भाई सुनिए भाई मुझे और भी जगह बहुत पेमेंट करना है नेक्स नवन पक्का कर दूँगा मेरे उपर बहुत सारे लोन है इसलिए आपको मैं नहीं दे पाया भाई प्लीज थोड़ा और टाइम मुझे दे दो भाई मैं पक्का आपको दे दूगा आदर्श यह क्या हो रहा है आदर्श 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 जो भी आपको पूछना है जल्दी जल्दी पूछिए मुझे और भी ज़रूरी काम होते हैं सर पूछना आदर्श यह त्यास का मोबाइल है तुम्हें पता था क्यों से पता चल चुका इस बारे में इसलिए तुमने उसे मार दिया अधित्य कोलापुर से पैसे लोगा अधित्य कोलापुर से पैसे लोगा अधित्य कोलापुर से लोगा यह त्यास अधित्य कोलापुर अधित्य कोलापुर झाल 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 यह वीडियो आदित्य कोल्लापूर को दिखा कर उससे पैसे लूँगा, समझवे आए रहा तुझे, तुमने ही इत्यास को मारा है, कब हुआ, सर, मैं उसे मारने ही जा रहा था, मगर किसी और ने पहली मार दिया, तो मैंने अपना रास्ता भी बदल दिया, तुमने ही इत्यास को मारा है, और वहां से भागते हुए अपनी अंगोठी वहां बूल गए, सर, यह रिंग गुम हुए बहुत टाइम हो चुका है, सर, है काशी, सरु उसके पास जितनी कैब की डिटेल से उससे वो ले और वापिस भेज दे, सर, पता कैसे चलेगा सर, बुकिंग डिटेल स्लो है यार पता चलड़ है, हां सर, अभी अभी करता हूं सर, अब ही सर ता हूं, तू यह कैब ड्राइवर, हां सर, तुने इसे देखा है नहीं सर बिना देखे तुने इसे ड्रॉप कैसे कर दिया सर बहुत से लोग आते जाते रहते हैं मुझे नहीं पता कि कौन है अच्छे से देख और फिर बता हाँ सर अभी मुझे याद आया वैसे तो ये अदमी मेरी कैप में ही बैठा था और हाँ उसके साथ में कोई तीन अंदे बच्चे भी थी सर अंदे बच्चे? हाँ सर पहले तो ये आदमी मुझे बड़ी अजीब तरसे देख रहा था पता नहीं वो ऐसे क्यों देख रहा था मुझे पहले ये वाला आदमी कैप से उतरा उसके बाद कोई औरत ने कैप से अंदे बच्चों को उतारा औरत? हाँ सर सर मैंने कैप ड्राइवर से बाद की सर उसने आदित एकोलापूर को पैचान लिया सर और तो और उसकी कैप के अंदर कुछ अंदे बच्चे भी बैठे हुए थे सर हाँ आदित एके उतरने के बाद कोई लेडी ने उन बच्चों को उतारा था सर एक लेडी? हाँ सर वही सर उसका स्टेटमेंट ले लो ओके सर सर इसका स्टेटमेंट लेके इसे वापस भिज़ देता हूं सर बाद मैं बुला लूँगा सुआमी कॉलेज अदित्य कोलापूर बिसनेस पार्टनर लाविया लवर है अपेक्षा एक्स लवर आदर्स कस्टमर है लवर मिसिंग थी अपेक्षा बेग होना है आदर्स ट्रैप्ड है कोई आदित्य कोलापूर को ब्लैक मेल करता है लाविया मिसिंग मतलब आदित्य कोलापूर ही किट्नय पर है तुमने फॉरेंसिक एविडेंस से क्यों छेचाड की वो फिंगर रिंग से सर ऐसा नहीं है केस को डाइवर्ट करने के लिए जान बूच कर वहाँ पर रिंग छूड़ी गए थी और उस एविडेंस से हमें अभी तक कोई भी पूरूफ नहीं मिला सर ओके सर आप प्लीज पता करिए कि किसने ब्लैकमिल किया था मैं तो बहुत डॉर्चुर हो गया हूँ सर उससे डॉर्चुर उन्हें लाविया को डॉर्चर क्यों किया सर हलो जी बाई बताओ तुम कहा हो मैं मिंच ओ अपाटमेंट में हूँ वही रहना मैं आ रहा हूँ ठीक है इदर आओ सुनो मेरी बात इतियास ने रूम में पैसे रखे जाके वो ले आओ फोन करके पूछ लू क्या कि इदर रखा है तो खुद नहीं डून लेगा जाकर जाना ठीक है भाई हलो भाई इतियास का मर्डर हो क्या भाई कब हो आ हुआ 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 है अब चंडू लोग इसको क्यों लेकर आ गए तुम लोग भाई पूरे होटल में च्वान मारा लेकिन पैसा कहीं भी नहीं मिला तो इसके लिए इसको उठा के लेकर आ गए हम लोग अब तुम लोगों का क्या करूं मैं अब तुम्हारी बेवकुफी का पहले जाकर उसे हफते भार के लेका ही छुपाओ किसी को यह पता नहीं चलना चाहिए कि यह सब में ने किया है नाइस वेरी नाइस तु कहीं पकड़ा ना जाए इसलिए तुने लड़की को किड्नैप कर लिया यह इसके साब क्या कर रहे है बन्राओ कर लिया यह जाओ आए यह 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 वोओो थो तर इन लोगों ने मिलके ब्लेक मेल किया सर जाओ मुनी स्वामी को ठाकर ले क्या हो ये बैक देखने के बाद तो कुछ याद आया होगा सर प्लीज सर मैंने कुछ भी नहीं किया एक आशी सर अभी तुम बताओगी या हम तुम्हें कुछ दिखाए सर मुझे पैसों की बहुत तंगी थी मैं एकलोती काम करने वाली हूँ एक भाई है पर वो किसी काम के लायक नहीं सर जब भी मेरी ड्यूटी कैश काउंटर में लगती है मुनिस्वामी से क्या बात कर रही थी सर मैं बस पूछ रही थी उसने मेरा नंबर पुलिस को क्यों दिया सर सर मुनिस्वामी सर अधितिक कॉलापूर का डील का अमाउंट हमने कस्टुमर से कलेट कर लिया था सर हाई सर सर अमाउंट थेंक यू सर मुनिस्वामी लाविया ने मैसेज किया है मुझे अभी मुझे लॉज जाना पड़ेगा बस पैसों के लिए पूछेंगे तो अरे पैसे दे देंगे उने कल तक बस फिर मेरा पैसा कल मेरे रूम पे आके ले लेना हाँ बोल क्लाइंट ने कॉल किया था कौन सा कलाइंट जिससे अभी पैसे लिए थे उसने हाँ डॉकमेंट्स के बारे हम पूछ रहा था डॉकमेंट्स रेडी है उसके आप कहा हैं लॉज में हो रूम पे आजा ओके अभी आया बास डॉकमेंट्स हाँ सब कुछ सही से है ओके भाई ठीक है हलो स्वामी जी कहिए भाई तुमने पैसे कलेक किये की नहीं हाँ भाई कर लिया कलेक इतिहास चोंसे लॉज में रखा है ये इतिहास कॉल क्यों नहीं उडा रहा है मुझे पता नहीं है भाई ओह मुझे इतिहास से घर पैसे लेने जाना है हलो स्वामी मुझे कुछ कहा में तुमसे मैं शाम को मिलता हूँ तुमसे ठीक है भाई ये बहुत जरूरी है पैसे मत भूलना पक्का पैसे घर में हम लोग शाम को दे देंगे ठीक है भाई यार ये तिहास का मर्डर हो गया है ये क्या बोल रहा है तु हे एक पैक लेग गया पैसे घर में है पैसे घर में है हे ओडर कैंसल कर दे यही हुआ था सर चल चल ले दर चल सर किस किस के उपर शक करें सर इन में से किसी पे भी शक करने का चांस ही नहीं है और सबूत भी नहीं है आपको किस पे शक है सर इस समय केस में किसी पर भी भरोसा करना बड़ा मुश्किल है काशी मुझे केस में इन सब पर शक हो रहा हूँ पर सर यह आदमी बहुत स्मार्ट है सुनो काशी अभी ऐसा है उसने कोई ना कोई तो गलती जरूर की होगी वो हमारे लिए इजी कर देगा सब हाँ सर मैं बूरी मेंनत कर रहा हूँ वकलू ढूडने की पर मिली नहीं रहे सर इतियास के लोग मुझे इस वीडियो से ब्लाक मेल कर रहे थे सर तुमें तियास के साथ दुबारा काउंटेक्ट में कब आई सॉफ्टियर जोग हाँ हाँ सर वो पहले करती थी पर अब हॉस वाइट है अभी वो अनाथा श्रम गई है देखो हमें भी बार बार तुमें बुलाना ऐसे अच्छा नहीं लगता हमें सब कुछ सच सच बता दो तुम्हें कुछ नहीं होगा सर मैंने सब कुछ बता तो दिया था मेरे पास कहने को अब कुछ नहीं बचा जब मैं तुमारे घर गया तो मैंने तुमारी फोटो उस अंधि बच्चों के साथ देखी तुम उन बच्चों का इस्तमाल अधित्य कोलापुर को ब्लैकमेल करने में और उससे पैसे निकालने में इस्तमाल कर दी थी अमने इंक्वारी में सब कुछ पता कर लिया है तुमने उन पैसों का क्या किया आगे और वो वीडियो किसने रिकॉर्ड किया कर दो सर मेरी जिन्दगी एकदम पानी की तरह ट्रांस्परेंट थी पर बिन बुलाई ये दो प्रॉब्लम शुरू हो गई और उन में से एक तो भले हम दोनों इतने सालों बाद मिले हूँ यकीन नहीं होता तो मैं आज भी आगबर करार है तुम्हें पता है हमारा प्यार इस समाज के परे है नहीं तुम जाओ अच्छा इधर आओ बाओ बाओ की की मारे एक नहीं होगा वुप बाओ ₤ नहीं हो और एक राण हाँ तुम हाई अपेक्षा मैंने तुम्हें कितनी वाटसेट कॉल की रिप्लाइए नी किया तुमने बिजी हो क्या तुम मेरी सिचेशन क्यों नहीं समझते हो मैं यह सब और नहीं कर सक्ती हूँ अपेक्षा, हम लोग जनम जनम वाले लवर्स हैं, फाइनली हम फिर से साथ हैं, अपेक्षा नहीं अपेक्षा, तेखो, हम लोग बहुत दूर आ चुके हैं येस, लेकिन गलत रास्ते पर लोग, मुझे किसी और के प्यार से कंपेर मत करो, तुम्हें जो अच्छा लगे वो करो मैं वही कर रही हूँ ओके, ठीक है, कम से कम हम इससे एक हैपी एंडिंग तो कर सकते हैं न तुम्हें अंदाजा भी है, क्या बोल रहे हो, बस निकलो यहां से अपेक्षा ओ माई गॉड, यह आदर्श है, मुझे लगता है यह आदर्श है, अब क्या करें चा करना है पक्ता आदर्श ही है ओ माई गॉड, तुम्हें छुपना होगा क्या करूँ बैक डॉर से एक्जिट कर लो ओ गॉड, आई होग कि आदर्श ना हो, प्लीज मैं आपको पेमेंट कर दूँगा, प्लीज, जाने दो, अभी कर दूँगा मुझे जाने ही दिज्ये में आपकों सुपना होगा ज एए में तूँगा न दोता है में दोता है वज़ बाफ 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 ए लिए जो लेगता है ये वीडियो आदित्य कोलापूर को दिखाऊंगा तो बहुत पैसा मिलेगा मुझे उससे पर मुझे तो बस तुम चाहिए पैसा नहीं, मेरे लिए पैसे से वड़ी तुम हो तुम समझ रही हो ना, मैं क्या बोल रहूं पहली प्रावलम थी आदर्श के पैसे मैंने खुद अदित्य कोलापूर से वो लेने का सोचा चाहिए में जदित्य कोलाप कोलापूर से वो लेक सब्सके पैसे आदर्श यहाँ पा सब्सक्वाशन के बीर प्रहाशन के बीर थेखर लेदेटित्स तुम चाहिए रहूर्अ मिलेगा के पैसे हो आदर्श के पैसे अदित्स और मैंने फिर अधित्य कोलापुर को बोला कि इतिहास ने उसे ब्लेकमिल किया है बाद में मुझे लगा कि उसी ने उसे मार दिया तो इतिहास ने तुमें ब्लेकमिल किया और तुमने अधित्य कोलापुर को ब्लेकमिल किया राइट मगर सर आपने सब को क्यों बुलाया इन्वेस्टिगेशन के लिए और फिर वापस भिज दिया मैं समझा नहीं सर देखो काशी इन्वेस्टिगेशन के बाद जिन्होंने क्राइम नहीं किया वो स्रांत रहेंगे और जिन्होंने किया है वो फिर कोई न कोई गलती जरूर करेंगे और मैं उसी गलती का इंतजार कर रहूँ क्या दिमाग लगाया है सर स्वाभन दिमा इंतब मैं की अा énormément जसे पांसे डिन्हीं रह ंभड़ाडन देटो का वो सलाई प्लम सुछающiałगस झाल झाल विजय, क्या वो वीडियो सच है? यह सर, मुझे लगता है, वो एक सबसे इंपोर्टेंट एविडेंस है इस केस का पर विजय, ध्यान देना कि यह वीडियो लीक न हो वरना यह केस कोई और भी मोड लेगा सर, आप चिंता मत किजे बिलकुल वे इस केस की हर एक चीज, सारे सस्पेक्ट और एविडेंस मेरे कंट्रोल में है तो मैं खयाल रखूँगा हर चीज का मुझे लगता है इस केस को इंसाफ मिलेगा जरूर सर हो क्यों विजय ए तुमने शट क्यों बतली अपनी? अरे सर, चाय गिर गई सर इसलिए चेंज करना पड़ा सर, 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 क्या हुआ सर? सर, सर, सर सर, क्या हुआ सर? देखो जब ही आया है उसने दूसरी पैंट पहनी है वापिस जादे टैंक पैंट बदल गई कुछ तो गड़बड है अब ये डैलोग बजी बंद क्या हुआ सर? इतिहास को तुमने मारा और इलजा मदित्य कोलापूर पे लगा के अपनी पतनी के साथ शांती से रहना चाते थे इतिहास ने तुम्हें फ्लेट दिलाने में हर एक हेल्प करी तुमारी और तुमने उसके साथ ये किया हाँ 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 तुमने प्लेट दिल्वाग के सिंदगी परवाद कर दी है अपेक्षा इतिहास था क्या जब भी मैं अपनी वीबी के करीब जाता था तो मुझे इतिहास ये परफ्यूम की इसमेल आती थे हाँ हाँ चाँ उसने मुझे आदित तुकॉलापूर से लोन दिलवाया और मेरे जिन्दगी बरबाद कर दी कर दो कर दो कर दो कर दो हलो हलो इतिहास मैं आदश बोल रहा हूँ सर ये किसका नंबर है मेरे फोन में प्रॉब्लम आ गई है इसलिए मैं इससे बात कर रहा हूँ ज्यादा कुछ नहीं है मुझे अपने एक दोस्त को फ्लेट दिलवाना है आप आई आपार्टमेंट के बास दोके बास मेरे साथ चिटिंग करेगा मर सालिक कमीने मर सालिक कमीने और मडर वेपन का क्या किया तुमने कौन सा वेपन सर वो हत्यार जो तुने उसे मारने में यूज किया था सर मैंने कोई हत्यार यूज नहीं किया मैंने उसे गलाग घोड कर मारा यार यार यूज का मर्डर हो गया है यह कैसे हो गया मेरी जिन्दगी एकदम पानी की तरह ट्रांस्परेंट थी पर बिन बुलाई ये दो प्रॉब्लम शुरू हो गई और मैंने फिर अदित्य कोलापुर को बोला कि इतिहास ने उसे ब्लैक मिल किया है काची गाड़े तेयार करेंगे जिन्दगे एकदम प्रॉब्लम शुरू इतिएगो प्रॉब्लम कि अपकाष्यान कि अपकाष्यान आप जो आप तक बलाए। सर में महिश बोल रहा हूँ सर में उसी केस का इन्वेस्टिगेशन कर रहा हूँ सर प्लीज मेरा सस्पेंड ओर कैंसिल करवा दीजे सर ओके सर श्योर सर जैरीन सर